खरीफकालीन धान की आवक कम होने के बावजूद थोक मंडियों में उठाव का अभाव होने से धान का दाम नरम पड़ गया है, जबकि चावल की कीमतों में भी ज़्यादा तेजी नहीं देखी गई। बीते सप्ताह के दौरान दिल्ली की नरेला मंडी में धान का सीमित कारोबार हुआ और दाम भी लगभग स्थिर रहा। यही स्थिति छत्तीसगढ़ के भाटापाड़ा, पंजाब के अमृतसर और उत्तर प्रदेश के मैनपुरी में भी देखने को मिली। लेकिन एटा मंडी में ताज धान का भाव दो सौ रुपये घटकर चौबीस सौ रुपये प्रति क्विंटल रह गया। वहाँ जहांगीराबाद की मंडी में सतारह सौ अठारह धान का दाम चार सौ रुपये तो पंद्रह सौ नौ नंबर धान का भाव तीन सौ रुपये प्रति क्विंटल की तेजी के साथ कारोबार करता दिखाई दिया। वहीं सुगंधा का भाव भी सौ रुपये मजबूत बोला गया। अगर हरियाणा की मंडियों की बात की जाए तो हरियाणा के टोहाना, राजस्थान के बूंदी और उत्तर प्रदेश के गोरखपुर सहित कई अन्य मंडियों में धान के दाम में सौ से दो सौ रुपये प्रति क्विंटल की गिरावट दर्ज की गई। अलीगढ़ में भाव एक सौ साठ रुपये कमजोर रहा। खैर में भी सौ से दो सौ रुपये की नरमी देखने को मिली। वहीं धान की कीमत अधिकांश मंडियों में घट गई है। जहां तक चावल का सवाल है तो धान की भांति चावल की कीमतों में भी नरमी का माहौल देखने को मिला। भाटापाड़ा, कर्नाटक, अमृतसर, राजीव नगर, उत्तराखंड जैसी मंडियों में चावल की लगभग सभी किस्मों और श्रेणियों की कीमतों में या तो स्थिरता देखने को मिली या फिर भाव में हल्की गिरावट दर्ज की गई। वहीं राजस्थान की लगभग सभी किस्मों और श्रेणियों की कीमतों में या तो स्थिरता देखी गई या भाव में नरमी दर्ज की गई। राजस्थान की बूंदी तथा हरियाणा की करनाल मंडी में चावल के दाम में 100 से ढाई सौ रुपये प्रति क्विंटल की गिरावट दर्ज की गई। कर्नाटक में 1401 स्टीम चावल का भाव पाँच सौ रुपये लुढ़क कर सत्तर सौ रुपये प्रति क्विंटल पर जा पहुंचा। लेकिन उत्तर प्रदेश के कानपुर में 1121 सेला, 1121 स्टीम तथा 1509 स्टीम चावल के दाम में दो सौ रुपये प्रति क्विंटल की तेजी देखने को मिली। वहीं दिल्ली के नया बाजार में विभिन्न किस्मों के चावलों के दाम में 100 से 200 रुपये प्रति क्विंटल की नरमी रही, मगर शरबती सेला के मूल्य में दो सौ रुपये तथा पी आर चौदह स्टीम चावल के मूल्य में ढाई सौ रुपये प्रति क्विंटल का इजाफा देखने को मिला। बासमती चावल के निर्यात की गति आगामी समय में कुछ धीमी पड़ने की संभावनाएं फिलहाल व्यक्त की जा रही हैं। Bureau report, market times TV.